तो व्हाट्सअप दोस्तों, मेरा नाम है साहिल सिंह और आप देख रहे हो अपना टेक SAHIL TRICKS। तो बेसिकली आज हम लोग ना Windows 11 को एक Unsupported Low-end PC में यूज करने वाले हैं, जिसमें Windows 11 सपोर्ट ही नहीं करता है, एकदम अनसपोर्टेड पीसी है, ओके, low-end PC है, उसमें हम लोग यूज करने वाले हैं और देखने वाले हैं क्या हम लोग को वहां पर ही कोई प्रॉब्लम देखने को मिलता है, क्या Windows 11 उस Unsupported Low-end PC में स्मूथ चलेगा, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई हैंग तो नहीं है, लैग तो नहीं है, कोई किसी भी टाइप का दिक्कत तो नहीं है, या कोई क्या दिक्कत है, सब हम लोग बात करेंगे आज की इस वीडियो में। इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों का पूरा चीज़ क्लियर हो जाएगा कि हम लोग को Windows 11 को एक Unsupported Low-end PC में यूज़ करना चाहिए कि नहीं, अगर यूज़ करेंगे तो क्या दिक्कत आ सकता है और क्या, क्या दिक्कत नहीं आता है, तो सब बात करेंगे। अगर आप लोगों का कोई क्वेरी है, कोई डाउट है, तो आप लोग हमें instagram पे जाकर के मेरे से पर्सनली पूछ सकते हो। आईडी आप लोगों को मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। मैं वहां पर आप लोग से बात करूंगा, कोई प्रॉब्लम होगा, कोई क्वेरी होगा, आप लोगों का सॉल्व भी कर दूंगा और आप लोगों का रिप्लाई भी करूंगा। तो आप लोग वहां जाकर मेरे को फॉलो जरूर कर लीजिएगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए ना, प्लीज भाई लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट जरूर से जरूर कर लीजिए। इस वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल में ना इसी टाइप के पीसी रिलेटेड और लैपटॉप रिलेटेड कंटेंट ही दम भर के आता रहता है। तो भाई लोग प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो भाई चलिए शुरू करते हैं।
तो अभी आप लोग जैसा कि देख सकते हो हम लोग अपना पीसी में आ चुके हैं और अभी आप लोग जो देख रहे हो ना वो मेरा एक अनसपोर्टेड पीसी में Windows 11 रन हो रहा है, Unsupported Low-end PC में। आप लोग देख सकते हो कितना अच्छा तरीका से रन हो रहा है, मतलब बेसिक से बेसिक काम हमारा हो जाएगा सारा का सारा। और अगर आप लोगों को Windows 11 एक्सपीरियंस करना है वो हो जाएगा। सबसे पहले आप लोग मेरा कॉन्फ़िगरेशन देख लो, मैं आखिर इस पीसी में कौन सा अपना कॉन्फ़िगरेशन में आखिर Windows 11 का यूज़ कर रहा हूँ। तो मैं यूज़ कर रहा हूँ आई थ्री का प्रोसेसर इसमें, और वो भी कब का है आई थ्री, आई थ्री का सेकेंड जनरेशन है। अब ये सेकेंड जनरेशन मैं आप लोगों को बता दूं, आज से करीबन 13 साल पहले, यानी कि आज से करीबन 2011 में 12 साल पहले लॉन्च हुआ था ये प्रोसेसर 2011 में। आप लोग समझ सकते हो कितना ओल्ड प्रोसेसर है, 12 साल पुराना प्रोसेसर है आई थ्री का, जो जिसमें कि ना ही टी पी एम है ना ही सिक्योर बूट है। तो इससे आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हो मैं कितना अनसपोर्टेड hardware में जो है आई थ्री को यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पर ही, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पर ही आप लोग देख सकते हो मैं चार जी बी रैम यूज़ कर रहा हूँ। और मैं आप लोगों को यही रिकमेंड करूँगा, अगर आप लोग एक अनसपोर्टेड पीसी में यूज़ कर रहे हो तो चार जी बी रैम से कम में यूज़ मत करिएगा। यहाँ देख सकते हो Windows 11 यहाँ पर ही देख लो, प्रो मैं यूज़ कर रहा हूँ और मैं कब इंस्टॉल किया था 30 तारीख को। तो इससे आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हो मैं कब क्या मतलब कितना ज़्यादा अनसपोर्टेड पीसी में यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पर ही मेरे को यूज़ करते हुए बहुत वक्त हो चुका है और अब मैं आप लोगों को बता सकता हूँ कि आप लोग यूज़ करना चाहिए कि नहीं। सबसे पहले हम लोग प्रॉब्लम्स के बारे में बात कर लेंगे कि अगर आप लोग एक अनसपोर्टेड पीसी में Windows 11 को यूज़ करते हो तो वहाँ पर ही आप लोगों को क्या-क्या प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकता है। ओके, तो सबसे पहला जो आप लोगों को प्रॉब्लम देखने को मिलेगा वो रहेगा आप लोग ना Windows 11 का जो बीटा जो होता है, यानी कि लेटेस्ट लेटेस्ट जो बीटा में जो अपडेट्स चलता है ना, आप लोग उसका एंजॉय नहीं कर सकते हो। मैं आप लोग एक बार दिखा भी देना चाहूँगा, अगर आप लोग बीटा ज्वाइन करने जाओगे यहाँ से और विंडोज़ इंसाइडर प्रोग्राम में जाओगे तो आप लोग बीटा ज्वाइन नहीं कर पाओगे क्योंकि आप लोगों का पीसी हार्डवेयर रिक्वायरमेंट उतना फुलफिल नहीं कर सकता है। तो ये बात भी आप लोगों को ध्यान रखना है। अगर आप लोगों को बीटा सर्विस वगैरह अब यूज़ करना होगा तो आप लोगों को वही है कि आईएसओ होता है, जो हमारा बीटा वाला आईएसओ होता है या इनसाइडर वाला डेवलपर वर्जन वाला जो आईएसओ होता है जो कि माइक्रोसॉफ्ट का वेबसाइट में मिलता है, आप लोगों को उसको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना पड़ेगा, जो कि बहुत ज़्यादा लंबा प्रोसेस है। तो आप लोग यहाँ से माइक्रोसॉफ्ट इनसाइडर प्रोग्राम भी ज्वाइन नहीं कर पाओगे, यानी कि बीटा सर्विस को एंजॉय नहीं कर पाओगे। तो ये भी एक डिसएडवांटेज होता है। अब जो उसके बाद आप लोगों को प्रॉब्लम देखने को मिलेगा वो रहेगा, कोई आप लोगों को एंड्रॉइड ऐप्स का सपोर्ट नहीं देखने को मिलेगा। अगर आप लोगों को एंड्रॉइड ऐप्स जो माइक्रोसॉफ्ट का Windows 11 में जो बोला गया है आप लोगों को इतना इतना चाहिए, अगर आप लोगों को यूज़ करना है तो एंड्रॉइड ऐप्स यूज़ करना है तो Windows 11 में इनबिल्ड एंड्रॉइड ऐप्स का सपोर्ट बोला था माइक्रोसॉफ्ट वालों ने डाले हैं। तो यहाँ पर ही मैं आप लोगों को एक बार दिखा भी देना चाहूँगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर एक बार देख लो, मैं यहाँ पर अपना क्या लिखा हूँ, Microsoft Windows subsystem for Android Microsoft store. तो अभी मैं आप लोगों को एक बार दिखा भी देना चाहूँगा, जैसे कि देख सकते हो ये है माइक्रोसॉफ्ट स्टोर में है Windows subsystem for Android, और यही एक इसी का वज, इसी के बदौलत आप लोग जो है ना माइक्रोसॉफ्ट Windows 11 में एंड्रॉयड ऐप्स को डायरेक्टली रन कर पाओगे। तो अब ये बात दरअसल ऐसा है, अगर आप लोगों का ये नहीं रहेगा ना तो आप लोगों को जो है ना वो एंजॉय नहीं कर पाओगे। तो आप लोगों को मैं दिखा भी देना चाहूँगा, अगर हम लोग गेट इन स्टोर में क्लिक करेंगे ना तो अभी देखना यहाँ पर एक क्लियरली क्लियर हम लोग बोल देगा कि हमारा ये सपोर्ट नहीं करता है। तो ये बात भी आप लोगों को ध्यान देना है। यहाँ पर जैसा कि आप लोग देख सकते हो, अगर आप लोग देख लो यहाँ पर ही your PC doesn't meet the minimum memory requirement, तो हमारा मेमोरी का रिक्वायर फील नहीं कर रहा है, यानी कि आठ जी बी रैम चाहिए और मेरे पीसी में चार जी बी रैम है। तो अनसपोर्टेड पीसी में ना जो एंड्रॉयड ऐप्स है ना वो भी काम नहीं करेगा। और अगर आप लोगों का एक अनसपोर्टेड पीसी है ना तो आप लोगों का जो ये माइक्रोसॉफ्ट स्टोर है ना यहाँ पर ही आप लोगों का ये Windows subsystem for Android show भी नहीं होगा। एक बार मैं आप लोगों को दिखा भी देना चाहूँगा, अगर आप लोग यहाँ पर ही पेस्ट करोगे और यहाँ पर ही सर्च भी करोगे ना तब भी आप लोगों को शो नहीं करेगा। इसीलिए मैं यहाँ पर ही वेब व्यू से कॉपी पेस्ट करके यहाँ से ओपन किया ताकि आप लोगों को दिखा सकूँ कि हमारा वहाँ पर ही क्लियरली क्लियर बता दे रहा है कि हमारा मेमोरी उतना फील नहीं कर रहा है। तो अगर आप लोग एक अनसपोर्टेड पीसी है ना और अगर आप लोगों को ये वाला फीचर का आनंद लेना है तो आप लोगों को आठ जी बी रैम तो मिनिमम से मिनिमम चाहिए ही होगा। तो अनसपोर्टेड पीसी में दिक्कत आप लोगों को देखने को मिलेगा। अब उसके बाद जो आप लोगों को देखने को मिलेगा वो है बेकार सिक्योरिटी आप लोगों को देखने को मिलेगा। मतलब उतना भी बेकार नहीं मिलेगा, यानी कि विंडोज़ 10 जैसा आप लोगों को सिक्योरिटी देखने को मिलेगा ठीक ठाक। अब बात दरअसल ऐसा है, हम अब हम लोग का तो एक अनसपोर्टेड पीसी है, तो अनसपोर्टेड Low-end PC में क्या होता है कि हमारा कोई भी टीपीएम जो चिप होता है वो नहीं होता, और टीपीएम चिप जो है वो हमारा सिक्योरिटी का काम करता है। यहाँ पर आप लोग खुद देख लो, विंडोज़ डिफेंडर में यहाँ दिखा हुआ है सिक्योरिटी प्रोसेसर जो कि है टीपीएम, और हमारे पीसी में कोई भी टीपीएम यहाँ पर दिया हुआ नहीं है। तो टीपीएम नहीं होने के कारण हमारा जो सिक्योरिटी है ना उस लेवल का हम लोगों को देखने को नहीं मिलेगा जैसा Windows 11 में बोला गया है। बट Windows 10 में कैसे नॉर्मल सिक्योरिटी रहता था वैसे ही आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये बात भी आप लोगों को ध्यान देना है। अब जो उसके बाद आप लोगों को देखने को मिलेगा, अभी आप लोग देख सकते हो मैं Windows 11 को कम से कम इसमें यूज़ कर पा रहा हूँ, मेरा बेसिक काम हो जा रहा है, मैं अपना ये सब काम कर पा रहा हूँ। अब वो क्यों हो रहा है? क्योंकि मैंने अपना पीसी में, मैंने अपना Windows 11 में यहाँ पर देख लो एक एसएसडी को अटैच किया हुआ है। तो अगर आप लोगों का पीसी में, और आप लोग तो जानती हो कि एसएसडी क्या क्या काम आता है, पीसी को स्पीड कर देता है, बहुत ज़्यादा स्पीड कर देता है, आप लोगों का स्लो से स्लो पीसी laptop का भी एकदम फास्ट कर देगा। तो वही है बात दरअसल, एक अनसपोर्टेड पीसी में भी, एक low-end PC में भी Windows 11 इसीलिए इतना स्पीड चल रहा है क्योंकि मेरा पीसी में एक एसएसडी लगा हुआ है। तो अगर आप लोग एक अनसपोर्टेड hardware में low-end PC में अगर आप लोग बिना एसएसडी का अगर आप लोग यूज़ करना चाहोगे ना, तो मैं हंड्रेड परसेंट श्योर बता सकता हूँ कि आप लोगों का पीसी ना बहुत ज़्यादा स्लो काम करेगा, आप लोगों का laptop बहुत ज़्यादा स्लो काम करेगा। तो ये बात भी आप लोगों को ध्यान देना है, अगर आप लोग यूज़ कर रहे हो तो आप लोग एक एसएसडी ज़रूर लगा के रखो। तो मैंने यही सब मैंने अभी तक नोटिस किया है। तो अगर आप लोग ये सब झेलने को तैयार हो, अगर आप लोगों को android apps नहीं चलाना है, अगर आप लोगों को बस Windows 11 को एक्सपीरियंस करना है, बीटा वगैरह ज्वाइन नहीं करना है, सिक्योरिटी ठीक ठाक चाहिए, बस विंडोज़ 10 जैसा भी हो तो चलेगा, तो आप लोग इसको ज़रूर से ज़रूर यूज़ कर सकते हो। लेकिन यूज़ करोगे भी तो मिनिमम से मिनिमम आप लोग उसमें कम से कम आप लोग इसमें चार जी बी रैम तो रखना ही रखना, क्योंकि विंडोज़ 10 में तो दो जी बी रैम तक में भी लैग करता है, ये तो Windows 11 है, तो चार जी बी रैम मिनिमम से मिनिमम रखना और एक एस एस डी तो रखना ही रखना, विदाउट एस एस डी यूज़ मत करना। तो और ज़्यादा भी पुराना प्रोसेसर का यूज़ मत करना, जैसे कि जो पहले के जो पेंटियम प्रोसेसर आते थे बहुत पहले के, आज से करीबन बहुत पहले जो आते थे 2005-6 के टाइम जो आते थे, उतना भी पुराना पीसी में मत यूज़ करना, तब आप लोग तो यूज़ ही नहीं कर पाओगे। तो यही था भाई लोग जो जो मैं आप लोगों को बता दिया। तो वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, यूज़ कर सकते हो, एक्सपीरियंस लेने का कोई दिक्कत का बात नहीं है, यूज़ करने लायक है, बस एसएसडी लगा करके आप लोग अच्छा खासा ठीक ठाक एक्सपीरियंस ले सकते हो। तो मैंने आप लोगों को बता दिया क्या क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है, क्या प्रॉब्लम फेस करना को नहीं पड़ सकता है। तो अब मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोगों को, तो मैं आप लोगों को यहाँ पर ही ना टास्क मैनेजर में कुछ कुछ दिखा भी देना चाहूँगा कि यहाँ पर ही परफॉर्मेंस वगैरह कितना यूज़ करते हैं। यहाँ सीपीयू देख लो कितना यूज़ कर रहा है मेरा अभी ऐसे नॉर्मल में, और यहाँ मेमोरी में आप लोग देख लो ऐसे नॉर्मल मेरा 2.4 पर ही यूज़ में है, रिकॉर्डिंग भी चल रहा है उसके साथ साथ। तो अब इससे आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हो कि कैसा काम करेगा कैसा काम नहीं करेगा। अब आप लोग अपने मुताबिक देखो, आप लोगों को यूज़ करना है तो करो। अगर आप लोगों को कोई डाउट हो इससे रिलेटेड, कोई क्वेरी हो, कोई दिक्कत हो रहा हो, तो आप लोग हमें instagram पे पूछ सकते हो। आईडी आप लोगों को मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। मैं आप लोगों से वहाँ पर ही बात करूँगा और आप लोगों का जो भी क्वेरी होगा, जो भी डाउट होगा, जो भी प्रॉब्लम होगा, वहाँ पर ही सॉल्व करूँगा। instagram पे लाइक कर, instagram पे फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। प्लीज़ आप लोग हमारे चैनल को SCBRIBE करके बेल आइकन को ऑल पे सेट जरूर कर लेते हैं। चलिए फिर आऊँगा इसी नई वीडियो को लेकर। SCBRIBE करके बेल आइकन को ऑल पे सेट जरूर कर लीजिएगा।